Hello friends, welcome back my YouTube channel Akhilesh Kothari study plus workout पर। तो फ्रेंड्स वेलकम है आपका नए क्वेश्चनों के साथ जो रिलेटेड हैं वायरस से, और ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म का लास्ट पोर्शन है according to syllabus. So friends, आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, आपको कैसे लगी कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स सीधे स्टार्ट करते हैं वायरस। तो फ्रेंड्स वायरस को यदि हिंदी में कहा जाए तो उसे कहते हैं विषाणु, यानी विष का अणु। तो फ्रेंड्स विषाणु का शाब्दिक अर्थ होता है तो ये फ्रेंड्स विष होता है, विष यानी जहर, पॉइजन। अगला प्रश्न, वायरस शब्द किसने दिया? तो फ्रेंड्स वायरस शब्द पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने दिया। अगला प्रश्न, विषाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो ये की फ्रेंड्स Ivanowsky ने, टोबैको मोजेक वायरस T.M.C में। कोशिकावाद का अपवाद है वायरस। फ्रेंड्स वायरस एक बहुत ही कम अजीब प्रकार का जीव कह सकते हैं इसे, और वायरस को सजीवों एवं निर्जीव के बीच की संयोजी कड़ी भी कहा जाता है, क्योंकि यदि वायरस डेड सेल में होगा तो ये मृत जीवों की तरह व्यवहार करता है, और लिविंग सेल्स में होता है तो एक और जीव की तरह व्यवहार करता है। अगला प्रश्न, वायरस गुणन करता है? तो फ्रेंड्स केवल जीवित कोशिका में ही, अदरवाइज ये गुणन नहीं करता है। अगला प्रश्न, वायरस की रचना के अध्ययन के लिए सूक्ष्मदर्शी प्रयोग होता है? तो ये फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न, विषाणु जीन को घेरने वाली प्रोटीन सतह कहलाती है? तो इसको कहते हैं फ्रेंड्स कैप्सिड। विषाणु में प्रोटीन आवरण की उप इकाई है, तो फ्रेंड्स कैप्सोमियर है। विषाणु किस पदार्थ के बने होते हैं? तो फ्रेंड्स विषाणु न्यूक्लियोप्रोटीन से बने होते हैं। विषाणुओं में उत्परिवर्तन को पहले देखा तो फ्रेंड डेलब्रुक ने देखा था। जीवाणु को संक्रमित करने वाले विषाणु कहलाते हैं, तो फ्रेंड्स Bacteriophase कहलाते हैं। तो फ्रेंड्स Bacteriophase ऐसे वायरसेस होते हैं जो जीवाणु की सारी मशीनरी को हैक कर लेते हैं और उनको संक्रमित कर देते हैं। अगला प्रश्न, Bacteriophase की खोज किसने की? फ्रेंड्स F.W. ट्वोर्ट ने। अगला प्रश्न, Bacteriophase शब्द किसने दिया? तो ये दिया फ्रेंड्स डी हैरेल्ले ने। अगला प्रश्न, विषाणु जो शैवाल को संक्रमित करते हैं तो वो कहलाते हैं फ्रेंड्स फाइकोफेज। अगला प्रश्न, विषाणु जो नील हरित शैवाल को संक्रमित करते हैं उनको कहते हैं फ्रेंड्स साइनोफेज। अगला प्रश्न, साइनोविभोजी को सबसे पहले देखा तो फ्रेंड्स ये शेफरमैन और मोरिस ने देखा था। अगला प्रश्न, ऑर्थोपोड जनित विषाणु को कहते हैं, इसको कहते हैं फ्रेंड्स एर्बो वायरस। अगला क्वेश्चन, वायराइड की खोज की तो फ्रेंड्स वायराइड की खोज टी ओ डाइनर एवं डब्ल्यू बी रैमर ने की थी।
अगला प्रश्न, विषाणु में आनुवांशिक पदार्थ है, तो ये फ्रेंड्स डीएनए या आरएनए, इन दोनों में से कोई भी एक आनुवांशिक पदार्थ हो सकता है। अगला प्रश्न, विषाणुओं के संदर्भ में कॉन्टेजियम सिविल फ्लूइडम किसने कहा था? तो ये फ्रेंड्स बेंजेरिक ने कहा था। टीएमबी विषाणु में पाया जाने वाला आनुवांशिक पदार्थ, तो फ्रेंड्स आरएनए है। एड्स विषाणु में आनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है। अगला प्रश्न, कॉलीफ्लावर मोजेक वायरस का न्यूक्लिक अम्ल है, तो फ्रेंड्स वो है डीएनए। अगला प्रश्न, परिकप परिपक्व वायरस कण कहलाता है, तो एक कहलाता है फ्रेंड्स वायरॉन। अगला प्रश्न, वायरस को सर्वप्रथम क्रिस्टलीकृत किया था, तो फ्रेंड स्टेले ने इसको क्रिस्टलीकृत करने में सफलता हासिल की थी। अगला प्रश्न, संक्रामक आरएनए जो बिना प्रोटीन कोट के वायरस समान रोग उत्पन्न करता है वो कहलाते हैं फ्रेंड्स वायरॉइड्स, यानी ये आरएनए होंगे और बिना प्रोटीन कोट के वायरस के जैसे रोग उत्पन्न करेंगे, वायरॉइड कहलाते हैं। अगला प्रश्न, वायरॉइड शब्द किसने दिया है? तो ये दिया फ्रेंड्स डाइनर ने। अगला प्रश्न, किसी पोषक का रोगजनक विषाणु द्वारा बचाव कहलाता है, तो इसे कहते हैं फ्रेंड्स इंटरफेरॉन्स। अगला प्रश्न, जीवाणु भोजी में डीएनए कहाँ पाया जाता है? तो फ्रेंड Bacteriophase में जो डीएनए होता है उसके सिर वाले पोर्शन पर होता है। अगला प्रश्न, इन्फ्लुएंजा विषाणु में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो फ्रेंड्स इन्फ्लुएंजा में न्यूरामिनिडेट्स पाया जाता है एंजाइम। हाइड्रोफोबिया किसके द्वारा होता है? फ्रेंड्स हाइड्रोफोबिया होता है विषाणु के द्वारा, और हाइड्रोफोबिया यानी रेबीज पागल कुत्ते के काटने से होने वाली एक बीमारी है जिसमें व्यक्ति पानी से डरता है। अगला प्रश्न, दो सूत्रीय डीएनए वाला पादप वायरस है, वो है फ्रेंड्स जख्म का ट्यूमर वायरस। अगला, पौधे के किस भाग को छोड़कर सभी जगह संक्रमित करते हैं? तो फ्रेंड्स वायरस जो तने का शीर्ष है उसको छोड़कर किसी भी भाग पर संक्रमण कर सकते हैं। अगला प्रश्न, वायरस के डीएनए को रेडियो एक्टिव किया जा सकता है, तो फ्रेंड्स ये किया जाता है फास्फोरस थर्टी टू से। अगला प्रश्न, किस चक्र में पोषक कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं? तो फ्रेंड्स जो होस्ट सेल्स हैं वो लाइटिक साइकिल में नष्ट हो जाती हैं। अगला प्रश्न, किस चक्र में पोषक कोशिकाएं नष्ट नहीं होती? तो फ्रेंड्स लाइसोजेनिक साइकिल में। आप इनको थोड़ा डीप भी पढ़िएगा ताकि आपको इनके बारे में और विस्तृत जानकारी हो सके। तो फ्रेंड्स इसके बाद बात करते हैं वायरस के इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस की। तो फ्रेंड्स वायरस जो है हमें नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, वायरस हमें फ़ायदा नहीं पहुंचाते, ये हमारे लिए लाभदायक नहीं होते हैं बल्कि हानिकारक होते हैं और इनसे कई प्रकार की बीमारियां होती हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम plant disease caused by virus यानी उन प्लांट डिजीज़ की बात करते हैं जो वायरस से होती हैं। इसमें सबसे भिंडी पीत सिरा मोजेक, ये बीमारी होती है फ्रेंड्स पीत सिरा विषाणु से। गन्ना मोजेक, ये होती है फ्रेंड्स गन्ना मोजेक विषाणु एफ से। आलू मोजेक, ये होता है फ्रेंड्स आलू का रई विषाणु। अगला तंबाकू का पर्णवलन, ये होता है फ्रेंड्स पर्णवलन विषाणु से। अगला प्रश्न तंबाकू का मोजेक, ये होता है फ्रेंड्स तंबाकू मोजेक विषाणु से। अगला प्रश्न अल्फा अल्फा गुप्त मोजेक, ये रोग होता है फ्रेंड्स कारला विषाणु से। अगला प्रश्न सेम का मोजेक, ये होता है फ्रेंड्स सेम मोजेक वायरस से। अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसे रोगों की जो मनुष्य में वायरस के कारण होती हैं। तो friends human disease caused by virus, इसमें पहला डेंगू ज्वर। तो मेरे फ्रेंड्स डेंगू ज्वर होता है डेंगू विषाणु से। कोल्ड होती है फ्रेंड्स कोरिया विषाणु से। पीलिया होता है हेपेटाइटिस विषाणु से। चेचक होता है रियोला विषाणु से। हाइड्रोफोबिया होता है रेबीज विषाणु से। तीव्र अतिसार होता है इको वायरस से। और इन्फ्लुएंजा होता है इन्फ्लुएंजा विषाणु ए से। और जो आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग है कोरोना होता है फ्रेंड्स कोरोना विषाणु से। तो आई होप आपको पसंद आ रहे होंगे क्वेश्चंस और आपको यूज़फुल ज़रूर होंगे। तो फ्रेंड्स लास्ट में मैं यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और आपको क्वेश्चन के स्टैंडर्ड कैसे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट कीजिए। तो friends thank you, all the best for your examination, best of luck, thanks friend.